सचिन तेंदुलकर का फेवरेट शेयर बना रोकेट, 5 करोड का निवेश बना 72 करोड सचिन तेंदुलकर ने बीते साल मार्च 2023 में आजाद इंजीनिरिंग लिमिटेट के शेयरों में करीब 5 करोड रुप्य का निवेश किया था और अब तक उनका निवेश लगभर 15 गुना बढ़ चुका है टीम इंडिया के पूर्ड क्रिकेटर और मास्टर ब्लास्ट के नाम से पहचाने जाने वाले सचिन तेंदुलकर बिजनेस की पिच पर चोके चके जड़ते हुए नजरा रहे हैं उन्होंने कई जगह निवेश किया है और इनमें एक फेवरेट कमपनी है आजाद इंजीनिरिंग लिमिटिट जिसमें उन्होंने करोड़ों रुप्य लगाए हैं और इसे उन्हें जोरदार मुनाफा हुआ है बुधवार को उथल पुथल भरे बजार में भी इस कमपनी के शेर में अपर सर्कित लगा और ये और टाइम हाइपर पहुँच गया शेर है या पैसे चापने की मशीन आजाद इंजीनिरिंग एक स्मॉल कैप कमपनी है और इसके शेरों में ताबर तोर तेजी का सिलसिला जारी है बुधवार को स्टॉक मार्कित में कभी उच्छाल और कभी गिरावर देखने को मिली लेकिन आजाद इंजीनिरिंग शेर तुफानी तेजी के साथ ट्रेड करता नजर आया कमपनी के शेर में मार्कित ओपन होने के साथ ही पांच फीसदी का अपर सरकित लग गया और ये 1881.80 रुप्य के स्थर पर पहुंच गया जो कि इसका ओल टाइम हाई लेवल है खास बात ये है कि कमपनी के शेर में ये लगातार तीसरे दिन अपर सरकित लगा है निवेशकों को मिला मल्टी बैगर रिटन आजाद इंजीनिरिंग लिमिटेड के शेर में जारी इस तेजी से निवेशकों को जोरदार फाइदा हो रहा है इसका अंदाजा स्टॉक से मिले रिटन के आंकरों को देखकर आसानी से लगाया जा सकता है पिछले पांच दिनों में ये शेर 14 फीसदी उचला है तो वहीं बीते एक महीने में इसकी कीमत में 28 फीसदी का उच्छा लाया है शे महीने की पफॉर्मेंस देखें बिजने स्टुडे की रिपोर्ट के मताबिक सचिन ने बीते साल मार्च 2023 में आजाद एंजीनियरिंग में 5 करोर रुपे का निवेश किया था और इसके जरिये उन्हें कमपनी के 3,65,176 एक्विटी शेर मिले थे जब सचिन तेंदुलकर ने इसमें निवेश किया था उस समय शेर की औसत कीमत 136.92 रुपे प्रती शेर थी इस हिसाब से देखें तो उनके निवेश में अब तक 14.56 गुना की बढ़ोतरी हुई है पांच करोर रुपे निवेश की वेल्यू बढ़कर 72.37 करोर रुपे हो बही है इन दिगगज खिलाडियों ने भी किया है निवेश सचिन तेंदुलकर ही नहीं आजाद एंजिनियरिंग के शेरों में पूर्व क्रिकेटर वीवियस लक्षमन, बैद्मिंटन स्टार साइना निहवाल और पीवी सिंधू जैसी ने भी पैसा लगाया है बतादे की साल 1983 में स्थापित आजाद इंजिनियरिंग लिमिटेड एरोस्पेस कंपोनेंट्स और तर्बाइनों की मैन्युफेक्चरिंग करती है कंपनी एरोस्पेस, रक्षा, उर्जा और तेल और गैस उद्योगों में मूल उपकरन निर्माताओं को अपने प्रोटिक्स देती है सचिन तेंदूलकर समर्थित कंपनी ने शेयर बजार में अपनी लिस्टिंग के बाद से निवेशकों को मल्ती बेगर रिटन दिया है